Hello students, welcome back to the class. So आप सभी का स्वागत है हिंदी की क्लास में। देखो, आज के इस क्लास में हम एक राइटिंग स्किल्स का एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो कि बहुत ही सिंपल टॉपिक है और बहुत ही ईजी टॉपिक है। ठीक है, इसका नाम है गद्य आकलन। यहाँ पे आपके पास में एक पैराग्राफ दिया होता है। गद्य का मतलब होता है एक पैराग्राफ, एक परिच्छेद। ठीक है, तो अगर आपके पास में यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया हुआ है तो उसमें करना क्या होता है कि आपको प्रश्न तैयार करने होते हैं उस पैराग्राफ के ऊपर। मतलब कि आपको पैराग्राफ को रीड करना होता है और उसमें से रीड करने के बाद में आपको वहाँ से मतलब कुछ प्रश्न तैयार करने होते हैं जो रिलेट हो सके उस पैराग्राफ से, ठीक है, उस परिच्छेद से रिलेट हो सके, तो उसके रिलेशन में आपको कुछ प्रश्न तैयार करने होते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो, अगर यहाँ पे मैं सबसे पहले बात करूँ कि प्रश्न किस टाइप के होने चाहिए और कैसे तैयार करना है, उसके बारे में चलो सबसे पहले बात कर लेते हैं। यहाँ पे रूल्स क्या यूज़ करने हैं आपको, ठीक है। तो देखो, रूल्स में सबसे पहले तो जो आपको दिया हुआ परिच्छेद होगा, यानी कि गद्यांश या फिर जो पैराग्राफ दिया होता है उसको पढ़ना होता है सही तरीके से, ठीक है। उसको पढ़कर उसके आधार पर पांच प्रश्नों को निर्मित करना होता है। देखो, यूजुअली पांच प्रश्न होते हैं आपको जो बनाना होता है, पर कभी-कभी क्वेश्चन में चेंज हो सकता है, लाइक यहाँ पे चार हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है वहाँ पे। उसके बाद में प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में हो ऐसे ही प्रश्न बनाए जाएं। मतलब कि आपके जो प्रश्न के उत्तर हों वो सिर्फ और सिर्फ एक वाक्य में होने चाहिए, ठीक है। मतलब कि एक वाक्य में जिस प्रश्न का उत्तर लिखा जा सके उस वैसे ही प्रश्न आपको यहाँ पे तैयार करने हैं। उसके बाद में प्रश्न के उत्तर लिखना अपेक्षित नहीं है। मतलब कि यहाँ पे अगर आपने प्रश्न बनाया है तो उसका यहाँ पे आपको आंसर लिखना या फिर उत्तर लिखना यहाँ पे अपेक्षित नहीं है, आपको कंपलसरी नहीं कि यहाँ पे आपको उत्तर भी लिखना है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आपको प्रश्न लिखना है, ठीक है। तो बहुत ही आसान होता है इसीलिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको प्रश्न बनाना होता है दिए हुए गद्यांश के ऊपर आधारित में। अब देखो प्रश्न कैसे होने चाहिए। प्रश्न ऐसे होने चाहिए, सबसे पहले तो तैयार प्रश्न सार्थक एवं प्रश्न के प्रारूप में हो। मतलब कि जो आपने प्रश्न बनाया है वो सबसे पहले तो क्वेश्चन के फॉर्मेट में है। दूसरी बात कि वो रिलेशन है, उसका मतलब एक आधार वहाँ पे है उस गद्यांश से जो आपको दिया हुआ है, मतलब कि जो पैराग्राफ दिया हुआ है उससे रिलेशन है उस क्वेश्चन का, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने कुछ भी क्वेश्चन बना दिया जिसका कोई रिलेशन ही नहीं है वहाँ पे जो पैराग्राफ आपको दिया गया है। उसके बाद में प्रश्न रचना और प्रश्न के उत्तर दिए गए गद्यांश पर आधारित हों। मतलब कि जो प्रश्न की रचना है और जो प्रश्न का उत्तर है, मतलब कि आपका जो प्रश्न की रचना है, मतलब कि जिस जैसा आपको यहाँ पे गद्यांश दिया गया, जो भी आपको पैराग्राफ दिया गया है उसी के ऊपर आधारित मतलब प्रश्न होना चाहिए और आंसर भी उसी पैराग्राफ में होना चाहिए। ऐसा आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, लाइक ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं बनाना जिसका आंसर उस पैराग्राफ में नहीं हो, ठीक है।
रचित प्रश्न के अंत में प्रश्न चिन्ह लगाना आवश्यक है। मतलब कि आपको जो यहाँ पैराग्राफ दिया गया उसमें से जब आप यहाँ पे क्वेश्चंस बना रहे हैं तो क्वेश्चंस बनाने के बाद में आपको क्वेश्चन मार्क का साइन डालना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप क्वेश्चन मार्क का साइन नहीं डालते हैं तो उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा एक सही प्रश्न के रूप में, क्योंकि प्रश्न अगर है तो वहाँ पे लाइक प्रश्नात्मक वहाँ पे चिन्ह आना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ पे प्रश्न समूचे परिच्छेद पर आधारित होना चाहिए, ठीक है। प्रश्न जो होना चाहिए समूचे परिच्छेद मतलब पूरे के पूरे एक तरीके से पूरे के पूरे पैराग्राफ पे आधारित होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि सिर्फ एक दो लाइन को ही देख के हमने पूरा का पूरा प्रश्न पांचों के पांचों प्रश्न बना दिए हैं, ऐसा नहीं करना है। लाइक पूरा पैराग्राफ को रिलेशन में रखते हुए हमको प्रश्नों को बनाना है कि पूरा पैराग्राफ में से हमने क्वेश्चंस को बनाया है। ऐसा नहीं करना है कि सिर्फ दो तीन लाइन पढ़ा और वहीं से पूरा का पूरा प्रश्न बना दिया। तो पूरे के पूरे परिच्छेद को आपको पढ़ना है, लाइक गद्यांश को पढ़ना और उसके ऊपर आधारित में आपको प्रश्न बनाने हैं, ठीक है। अब चलो यहाँ पे हम देखते हैं, एक एग्जाम्पल देखते हैं। हमारे पास में यहाँ पे एक एग्जाम्पल एक परिच्छेद का। किसी भी देश की संपत्ति उस देश के आदर्श विद्यार्थी ही होते हैं। विद्यार्थियों का चरित्र ही राष्ट्र की संपत्ति होता है। वह समय का मूल्यांकन करना जानता है। वह बैटिंग, सिनेमा, मोबाइल एवं अन्य मनोरंजनों की आवश्यकता से अधिक लिप्त नहीं होता है। उसके सामने सदा मंजिल रहती है और उसे ज्ञात है कि इन प्रलोभनों के वश में न होकर परिश्रम, तप, त्याग और साधना के कंटकाकीर्ण पथ पर चलकर ही वह कुछ बन सकता है। परिवार के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए एवं समूचे विश्व के लिए वह तभी कुछ करने की क्षमता प्राप्त कर सकता है जब वह अपनी सर्वांगीण उन्नति करने का सामर्थ्य रखता हो। वह विद्या रूपी समुद्र का मंथन करके ऐसे मोती प्राप्त कर सकता है जो आज तक अनबिद रहे हों। अब देखो यहाँ पे ये जो आपको पैराग्राफ दिया गया, जो ये गद्यांश यहाँ पे आपको दिया गया है, इसके ऊपर रिलेशन में आपको यहाँ पे पांच प्रश्नों को बनाना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो कि वो कौन से स्टेटमेंट्स हो सकते हैं जिसके आधार पर आप यहाँ पे प्रश्नों को बना सकते हो। देखो सबसे पहले अगर आप यहाँ पे सबसे पहला सेंटेंस पढ़ोगे, किसी भी देश की संपत्ति उस देश के आदर्श विद्यार्थी ही होते हैं। तो यहाँ से अगर आपको क्वेश्चन बनाना है इस सेंटेंस से, तो क्या आप क्या बना सकते हो, किसी भी देश की संपत्ति उस देश के क्या होते हैं, ठीक है। तो उसका आंसर क्या हो सकता है, आदर्श विद्यार्थी, यहाँ पे आंसर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहला सेंटेंस को आप यूज कर सकते हो। वह समय का मूल्यांकन करना जानता है, तो वह मतलब यहाँ पे विद्यार्थी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या बना सकते हो क्वेश्चन, विद्यार्थी समय का मूल्यांकन करना जानता है, मतलब इसका मतलब यहाँ पे अगर आप क्वेश्चन बनाओगे तो क्या बन सकता है, इसका क्वेश्चन बनाओगे तो विद्यार्थी किसका मूल्यांकन करना जानता है, यहाँ पे भी ये भी क्वेश्चन बन सकता है। और देखो वह बैटिंग, सिनेमा, मोबाइल एवं अन्य मनोरंजनों में आवश्यकता से अधिक लिप्त नहीं होता। यहाँ पे आप क्वेश्चन क्या बना सकते हो, अगर इस सेंटेंस को अगर आप देखोगे तो इसका क्वेश्चन क्या बन सकता है? इसका क्वेश्चन यह बन सकता है कि विद्यार्थी आवश्यकता से अधिक किसमें लिप्त नहीं होता है। विद्यार्थी आवश्यकता से अधिक किसमें लिप्त नहीं होता है, तो उसका आंसर क्या रहेगा? बैटिंग, सिनेमा, मोबाइल एवं अन्य मनोरंजनों में। ठीक है, अब इसके बाद में देखो, उसके सामने सदा मंजिल रहती है। तो यहाँ पे इस सेंटेंस से भी आप क्वेश्चन बना सकते हो, विद्यार्थी के सामने हमेशा क्या रहता है, या फिर विद्यार्थी के सामने सदा क्या रहती है। तो यहाँ पे इसका भी आप क्वेश्चन बना सकते हो। और देखो यहाँ पे लगभग हर एक सेंटेंस का आप एक यहाँ पे क्वेश्चन बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ पांच क्वेश्चन बनाने होते हैं। ठीक है, पांच प्रश्न। परिवार के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए एवं समूचे विश्व के लिए वह तभी कुछ करने की क्षमता प्राप्त कर सकता है जब वह अपनी सर्वांगीण उन्नति करने का सामर्थ्य रखता हो। तो यहाँ पे अगर आप चाहो तो क्या क्वेश्चन बना सकते हो, विद्यार्थी किसके लिए क्षमता प्राप्त कर सकता है। देखो यहाँ पे क्षमता प्राप्त कर सकता है, तो विद्यार्थी किसके लिए क्षमता प्राप्त कर सकता है? परिवार के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए एवं समूचे विश्व के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखो इसको भी आप क्वेश्चन बना सकते हो। और देखो फाइनली अगर हम यहाँ पे लास्ट सेंटेंस देखो, वह विद्या रूपी समुद्र का मंथन करके ऐसे मोती प्राप्त कर सकता है जो आज तक अनविद्ध रहे हों। तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या बन सकता है, विद्यार्थी किसका मंथन करके मोती प्राप्त कर सकता है? विद्यार्थी विद्या रूपी समुद्र का मंथन करके मोती प्राप्त कर सकता है। तो यहाँ पे इसको भी हम क्वेश्चन बना सकते हैं। तो ओवर इन ऑल देखो यहाँ पे हमको तो ऑलरेडी यहाँ पे पाँच छः क्वेश्चंस मिल चुके हैं। अब देखो चलो यहाँ पे कुछ हम क्वेश्चंस को लिखते हैं। सबसे पहले हम प्रश्न लिखेंगे पहले सेंटेंस के ऊपर आधार पे, किसी भी देश की संपत्ति उस देश का क्या होता है। ठीक है, तो यहाँ पे किसी भी देश की संपत्ति कौन होते हैं। ठीक है, तो ये पहला प्रश्न हो गया। इसके बाद में देखो दूसरा जो हमारे पास में प्रश्न है, विद्यार्थी क्या करना जानता है। विद्यार्थी समय का मूल्यांकन करना जानता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो आंसर है वो क्या है, समय का मूल्यांकन। फिर इसके बाद में एक और प्रश्न बनाते हैं, विद्यार्थी किसके लिए कुछ क्षमता प्राप्त कर सकता है। विद्यार्थी किसके लिए कुछ क्षमता प्राप्त कर सकता है, किसके लिए? परिवार के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए और समूचे विश्व के लिए। ठीक है, एक और प्रश्न बनाते हैं, विद्यार्थी किस प्रकार के मोती प्राप्त कर सकता है। विद्यार्थी किस प्रकार के मोती प्राप्त कर सकता है। देखो यहाँ पे हमने विद्या रूपी समुद्र की जगह पे हमने किस प्रकार के मोती, तो हमको यहाँ पे आंसर क्या मिलेगा, विद्यार्थी किस प्रकार के मोती जो अनविद्ध रहे हैं वैसे मोती प्राप्त कर सकता है। ठीक है, अगर आप चाहो तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को बदल भी सकते हो, जैसे कि किस समुद्र का मंथन करके विद्यार्थी मोती प्राप्त कर सकता है, तो वहाँ पे आंसर रहेगा विद्या रूपी समुद्र का। ठीक है, और देखो पांचवा प्रश्न जो हमारे पास में यहाँ पे है वो है, आप इस गद्यांश को कौन सा शीर्षक देना उचित समझेंगे।
देखो ये जो पांचवा क्वेश्चन है ये सबसे फेवरेट क्वेश्चन है। मतलब कि अगर आपके पास में कोई भी गद्यांश दिया गया, कोई भी परिच्छेद दिया गया, आपके पास में कोई भी पैराग्राफ है, तो उसमें आपको एक क्वेश्चन को लिखना हमेशा लाइक बहुत ही मैंडेटरीली आप लिख सकते हो उसको, और बहुत ही लाइक कॉमन क्वेश्चन है। आप इस गद्यांश को कौन सा शीर्षक देना उचित समझेंगे, इसको आप मैं कहूँगा याद कर लो, ठीक है। जब भी आपको पांच क्वेश्चन लिखना हो तो सिर्फ और सिर्फ चार क्वेश्चन बनाओ और पांचवें को इसी को लिख दो, क्योंकि देखो कोई भी पैराग्राफ को एक टाइटल तो दिया ही जा सकता है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे क्वेश्चन बनाना है ये, और ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे जो पांचवा क्वेश्चन है ये पूरे के पूरे गद्यांश पे आधारित है। यस और नो, हमको बोला गया कि पूरे पूरे गद्यांश पे आधारित प्रश्न को बनाना है। तो ये देखो ये पूरा जब तक हम पढ़ेंगे नहीं इस गद्यांश को तब तक हम इस प्रश्न का उत्तर नहीं दे सकते हैं। तो इसीलिए पूरे गद्यांश पे आधारित ये एक प्रश्न है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि इस पांचवें क्वेश्चन को आप याद कर लो, और जब भी आपको गद्यांश लेखन आए या फिर जब भी आपको गद्यांश के ऊपर आपको प्रश्नों को बनाने के लिए आए तो आप सिंपली इस पांचवें प्रश्न को लिख देना। चार प्रश्न को आप बनाइए और पांचवें इस प्रश्न को लिख दीजिए उसमें, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे गद्य लेखन में प्रश्नों को बना सकते हो, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अब देखो यहाँ पे आपके होमवर्क के लिए, स्वाध्याय के लिए एक यहाँ पे हमने पैराग्राफ को दिया हुआ है। इस पैराग्राफ को आपको पढ़ना है और यहाँ पे टोटल पांच प्रश्नों को आपको बनाना है, ठीक है। तो ये आज का होमवर्क है आपके लिए। आपको यहाँ पे इस पैराग्राफ को पढ़ना है और इसके ऊपर आधारित आपको पांच प्रश्न बनाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका होमवर्क है, इसको आपको करके सबमिट करना आज के क्लासरूम ग्रुप में। तो मिलते हैं एक दूसरे क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।